देवउठनी एकादशी।
ऐसी कहानी सुने अब हिंदी में तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकॉन तो दबाना ना भूले।
कल यानी चार नवंबर को देवउठनी एकादशी है। हिंदू धर्म ग्रंथों में कार्तिक शुक्ल एकादशी को देव जागरण का पर्व माना गया है। इस दिन श्रीहरि भगवान विष्णु अपनी चार महीने की योग निद्रा से जाग जाते हैं। इस पावन तिथि को देवउठनी ग्यारस या देव प्रबोधिनी एकादशी भी कहते हैं। मांगलिक कार्य भी इसी दिन से शुरू हो जाते हैं। कार्तिक पंचतीर्थ महास्नान भी इसी दिन से शुरू होकर कार्तिक पूर्णिमा तक चलता है। पूरे महीने कार्तिक स्नान करने वालों के लिए एकादशी तिथि से पंचमी का व्रत का प्रारंभ होता है, जो पाँच दिन तक निराहार निर्जला रहकर किया जाता है। यह धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष की प्राप्ति के लिए किया जाता है। देवउठनी एकादशी का महत्व। पद्म पुराण में वर्णित एकादशी महात्म्य के अनुसार देवोत्थान एकादशी व्रत का फल एक हजार अश्वमेघ यज्ञ और सौ राजसूय यज्ञ के बराबर होता है। एकादशी तिथि का उपवास बुद्धिमान, शांति प्रदाता व संततिदायक है। इस दिन पवित्र नदियों में स्नान व भगवान विष्णु के पूजन का विशेष महत्व है। इस व्रत को करने से जन्म जन्मांतर के पाप क्षीण हो जाते हैं तथा जन्म मरण के चक्र से मुक्ति मिलती है। विष्णु पुराण के अनुसार किसी भी कारण से, चाहे लोभ के वशीभूत होकर या मोह के कारण, जो एकादशी तिथि को भगवान विष्णु का अभिनंदन करते हैं वे समस्त दुखों से वे मुक्त होकर जन्म मरण के चक्र से मुक्त हो जाते हैं। देवउठनी पूजाविधि। इस दिन सायकाल में पूजा स्थल को साफ सुथरा कर लें। चूना, गेरू या आटे में हल्दी मिलाकर पूजा कक्ष में रंगोली बनाएं। घी के ग्यारह दीपक देवताओं के निमित्त जलाएं। फिर भगवान श्रीहरि विष्णु की पूजा के लिए द्राक्ष, ईख, अनार, केला, सिंघाड़ा, लड्डू, पतासे, मूली आदि ऋतुफल एवं नवीन धान्य इत्यादि साथ रखें। यह सब श्रद्धापूर्वक श्री हरि को अर्पण करने से उनकी कृपा सदैव बनी रहती है। देवउठनी पूजाविधि। इस दिन मंत्रोच्चारण, स्तोत्र पाठ, शंख घंटा ध्वनि एवं भजन कीर्तन द्वारा देवों को जगाने का विधान है। सुख सौभाग्य में वृद्धि के लिए प्रभु का चरणामृत अवश्य ग्रहण करना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि चरणामृत सभी रोगों का नाश कर अकाल मृत्यु से रक्षा करता है, सभी कष्टों का निवारण करता है। इस दिन विष्णु स्तुति, शालिग्राम व तुलसी महिमा का पाठ व व्रत रखना चाहिए। भगवान को जगाने के लिए इन मंत्रों का उच्चारण करना चाहिए। उत्तिष्ठ गोविंद त्यज निद्रा जगतपते, त्वयि सुप्ते जगन्नाथ जगत सुप्तम भवेदिदम। उत्थिते चेष्टते सर्वमुत्तिष्ठोत्तिष्ठ माधव गतामेघा व्यच्चव निर्मलम निर्मलादिशः। शारदानी च पुष्पाणि गृहाण मम केशव। मंत्र ज्ञात नहीं होने पर या शुद्ध उच्चारण नहीं होने पर उठो देवा, बैठो देवा कहकर श्री नारायण को उठाएं। श्रीहरि को जगाने के पश्चात उनकी षोडशोपचार विधि से पूजा करें।
देवउठनी एकादशी शुभमुहूर्त। पंचांग के अनुसार कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि तीन नवंबर गुरुवार को शाम शून्य सात बजकर तीस मिनट से शुरू हो रही है। इस तिथि का समापन अगले दिन चार नवंबर शुक्रवार को शाम शून्य छह बजकर शून्य आठ मिनट पर होगा। ऐसे में उदया तिथि के आधार पर देवउठनी एकादशी व्रत चार नवंबर को रखा जाएगा और इसी दिन देवों को जगाया जाएगा। मान्यता, देवउठनी एकादशी का बहुत महत्व है। इसे देवोत्थान एकादशी, देवउठनी या प्रबोधिनी एकादशी कहा जाता है। देवउठनी एकादशी हर साल कार्तिक महीने की शुक्ल पक्ष की एकादशी को मनाई जाती है। जब भगवान विष्णु शयन कक्ष में चले जाते हैं तो चार मास तक विवाह एवं अन्य मांगलिक कार्य नहीं किए जाते हैं। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन भगवान विष्णु क्षीरसागर में चार माह की गहरी नींद के बाद जगते हैं। उनके उठने के बाद हिंदू धर्म में सभी शुभ मांगलिक कार्य शुरू हो जाता है। इस शुभ अवसर पर लोग एक दूसरे को शुभकामना संदेश भेजते हैं। हर घर के आंगन में तुलसी। तुलसी बड़ी महान है। जिस घर में ये तुलसी रहती वो घर स्वर्ग समान है। देवउठनी एकादशी की हार्दिक शुभकामनाएं। यहाँ ये कहानी समाप्त होती है। धन्यवाद।